दोस्तों, आप लोगों ने अक्सर कमेंट किया हुआ है कि हमें 4K video edit करना है, थोड़ा सा पावरफुल पीसी के बारे में बता दीजिए, लेकिन वो पीसी प्रीबिल्ड होना चाहिए क्योंकि उसको बिल्ड करने के लिए हमारे पास उतना अच्छा नॉलेज नहीं है, उतने भरोसेमंद इंजीनियर नहीं है या फिर कोई ऐसा दुकान नहीं है जिस पे हम भरोसा कर सकें। तो उस कंडीशन में आपको हमेशा मैं भी कहता हूं कि अगर ऐसी कंडीशन है आपके वहां तो आप हमेशा प्रीबिल्ड पीसी के तरफ जाइए, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अन्यथा आप लोग दुकान पर दौड़ते दौड़ते परेशान रहेंगे, हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती रहती है। पीसी बिल्ड करते वक्त अगर सही पार्ट्स का चुनाव नहीं हुआ, सही तरीके से इंजीनियरिंग नहीं हुई, तो उस कंडीशन में आपको परेशानी झेलनी पड़ सकती है। तो अगर इन सारे परेशानियों से अगर आप दूर रहना चाहते हैं तो प्लीज़ आप जो है प्रीबिल्ड पीसी ही बाय कर लें, ब्रांडेड पीसी बाय कर लें, आप बिल्कुल टेंशन मुक्त रहेंगे। वो अलग बात है कि दोनों के अलग अलग फायदे हैं। यहाँ पर इन सारी चीज़ों से, परेशानियों से आप बच जाते हैं और पीसी बिल्ड के समय आप अपने मनपसंद के हिसाब से सारे पार्ट्स को जो है सेलेक्ट करते हैं, लेकिन सिलेक्शन आपका अच्छा होना चाहिए, ये भी ध्यान रखने की जरूरत होती है। तो समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। बहुत ही कमाल के पीसी पर हम लोग बात करने वाले हैं और पहली बार चैनल पर आ ही गए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि इस टाइप की बहुत सारी वीडियोज मैं लेकर के आता रहता हूँ। और वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, अच्छा लगता है और हमें हौसला भी मिलता है ताकि हम लोग अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर के आते रहें। आइए दोस्तों, हम लोग समझते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं सबसे सस्ते पीसी के बारे में, जिस पर आप 4K video बिल्कुल एडिट कर सकते हैं। 1080p की तो कोई दिक्कत नहीं है, 4K video थोड़ी सी शॉर्ट्स में अगर रहता है आपका तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत लंबी वीडियो नहीं, मैरिज वीडियो बहुत लंबी लंबी घंटे दो घंटे की वीडियो नहीं, लेकिन यूट्यूब वीडियोस वगैरह काम चला सकते हैं। 2K तक भी कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, लेकिन बिल्कुल 4K में बहुत अच्छे से अगर आपको एडिट करना है तो नेक्स्ट वाला मॉडल देखें। लेकिन कम बजट के अंदर अगर आपको चाहिए तो कम से कम आपको ये पीसी तो लेना ही होगा, तभी जाकर के आप 4K video editing के बारे में सोच पाएंगे। यह है Lenovo IdeaCentre Gaming 5 का ये मॉडल। ये Ryzen 5 5600G के साथ में 16 GB RAM के साथ में ये आता है। 16 GB RAM, 512 GB SSD है, विंडोज़ 11 के साथ में आता है। सबसे बड़ी बात कि इसके अंदर जो ग्राफिक है वो है Nvidia GeForce RTX 3060 12 GB का GDDR6 वाला ग्राफिक लगा हुआ है, जो आपके 4K video को रेंडरिंग बहुत ही फास्टली करने वाला है। इसीलिए आप जो है एडिटिंग के टाइम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करेगा। Ryzen 5 का 5600G बिल्कुल भी ये जो है कैपेबल हो जाता है, लेकिन रेंडरिंग के टाइम में बहुत प्रॉब्लम होने लगती है। उस कंडीशन के लिए ये जो ग्राफिक कार्ड है वो बिल्कुल भी सही है। जिस बजट रेंज में ये आ रहा है पीसी, उस बजट रेंज में बहुत अच्छा हो सकता है। ये वाईफाई 5 और ब्लूटूथ 5.0 के साथ में ये आता है। बाकी सारे पोर्ट्स जो है भर भर के मिलते हैं जिनकी हमें ज़रूरत है, उसके लिए ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। पूरी डिटेल्स अगर हम बात करेंगे तो वीडियो खामोखा लंबी हो जाएगी। आप आकर के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप आकर के विधिवत एक बार देखें कि कौन कौन से पोर्ट हैं, आपके मतलब के हैं या नहीं हैं। बाकी ब्रांडेड है, आपको टेंशन लेने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अपग्रेडेशन की बात करें तो सारे स्टोरेज आप अपग्रेड कर ही सकते हैं।
बाकी ये बड़ी वाली साइज है तो कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ अपग्रेड हो जाएगा। बाकी ब्रांडेड है, ज़रूरत आपको नहीं है, अगले 2-4 साल तक आपको ज़रूरत पड़ने वाली नहीं है। प्राइस की बात करें, चूंकि इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है उसका प्राइस ही 40,000 के आसपास रहता है, उस हिसाब से इसका प्राइस अभी फिलहाल ये 69,000 दिखा रहा है, जो कि ठीक है, प्रॉब्लम नहीं है। इस बजट में अगर अच्छा सा पीसी चाहिए तो आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं। गेमिंग में कहीं भी दबने वाला नहीं है, चाहे आप वीडियो एडिटिंग करें, 4K video editing में थोड़ा सा, क्योंकि प्रोसेसर Ryzen 5 ही है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें कि नेक्स्ट पर हम लोग किसकी बात करने वाले हैं, तो वो बिल्कुल आप जो है 4K video edit कर सकते हैं। कमाल का पीसी रहने वाला है, क्योंकि ये है HP Victus 15L gaming desktop PC है और ये जो है 12th generation i5 का 12th generation processor के साथ में है। ये ऑलरेडी अपने आप में जो प्रोसेसर है वो बहुत ही कमाल का प्रोसेसर है, 12400F processor लगा हुआ है। ध्यान रखेंगे जिनको ADS चलाना है उनके लिए ये प्रोसेसर प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि ये जो है F series का प्रोसेसर है, इंटरनल ग्राफिक नहीं है इसके अंदर, और जब ADS चलाते हैं तो उसके अंदर प्रोसेसर का इंटरनल ग्राफिक मांगता है अच्छे परफॉर्मेंस के लिए, तो वहां पर यह प्रॉब्लम कर सकता है। लेकिन बाकी अगर आपको मैरिज वीडियो एडिट नहीं करना है, बाकी कामों के लिए बिल्कुल बेफिक्र होकर के इसको बाय कर सकते हैं। प्रीमियर प्रो मस्त चलेगा, बिल्कुल भी दिक्कत होने वाली नहीं है। बाकी जो है सारे सॉफ्टवेयर्स गेमिंग्स के लिए खास करके बहुत अच्छा होने वाला है। बाकी प्रीमियर प्रो पर वीडियो एडिट करना है, बिल्कुल मस्त रहने वाला है। बाकी 16 GB इसके अंदर रैम लगी हुई है और उसके अलावा 512 GB का SSD है। ग्राफिक्स की बात करें तो इसके अंदर भी जो है एनवीडिया का RTX 3060 12 GB का ग्राफिक लगा हुआ है। विंडोज 11 के साथ में ये आ रहा है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2021 है। 500 वाट की पावर सप्लाई इसके अंदर लगी हुई है। बाकी सारी चीजें बिल्कुल भी अपग्रेडेबल है। 12th generation के साथ में ये है तो प्राइस थोड़ा सा तो हाई रहना है, क्योंकि ग्राफिक कार्ड भी तो आपको बहुत अच्छा मिल रहा है। तो इसके हिसाब से देखा जाए तो इस वक्त जो प्राइस है बहुत अच्छा है और इसका प्राइस 83,000 है इस वक्त फिलहाल, क्योंकि इसका प्राइस हमेशा जो है करीब करीब 1 लाख रुपए के आसपास देखने को मिलता रहा है। तो इस तरीके से जो है आप अगर पिछले डील की बात करें तो पिछले डील के अंदर ये जो है 95,000 तक आया था, इस वक्त 83,000 तक आया हुआ है। तो कहीं ना कहीं HP जैसा ब्रांड, HP का विश्वास, भरोसा और इसके साथ में ये कॉन्फ़िगरेशन आपको मिल जाता है जो कि बिल्कुल वर्थ करता है। उसके बाद अगर हम अगले की बात करें तो वो मिल जाता है आपको i7 के साथ में, i7, और ये जो है ये बहुत ही पावरफुल पीसी हो सकता है और इस पर आप जो है ADS भी चला पाएंगे, क्योंकि इसके अंदर i7 12700 लगा हुआ है, यानी कि इसके अंदर इंटरनल ग्राफिक भी है प्रोसेसर के अंदर। तो आप इस पर मैरिज वीडियो एडिटिंग भी कर पाएंगे 4K में। बिल्कुल भी जिनको मैरिज वीडियो एडिटिंग 4K में चाहिए वो इसको बिल्कुल आंख बंद करके भरोसा इस पर कर सकते हैं।
बिल्कुल भी दबने वाला नहीं है ये। इसके अलावा प्रीमियर प्रो, आफ्टर इफेक्ट, चाहे आप कोई भी वीडियो एडिट करते हैं बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है, गेमिंग करते हैं बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि बाकी इसके अंदर जो है 16 GB का जो है आप इसके अंदर रैम देख पा रहे हैं। चूंकि ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है तो 16 GB से ऊपर की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लिए आपका ग्राफिक ही यूज कर रहा होता है, ग्राफिक का रैम मेमोरी यूज करता है, तो यहां पर 16 GB भी यूज नहीं हो पाती है। लोग 32 GB के चक्कर में पड़ जाते हैं, ग्राफिक कार्ड लगाए हैं तभी 32 GB 64 GB, फर्क नहीं पड़ता। गेमिंग वगैरह करते हैं बहुत बड़ी बड़ी तो वहां पर अलग बात है, लेकिन 4K video editing तक चूंकि इसके अंदर ग्राफिक है तो 16 GB बहुत है, टेंशन ना लीजिए। तो 16 GB RAM के साथ में 1 TB SSD इसके अंदर मिल रही है। कई सारे बेनिफिट्स यहां पर देखने को मिल रहा है। साथ में ही ग्राफिक की बात करें तो इसके अंदर एनवीडिया जियोफोर्स का जो है RTX 3060 Ti 8 GB का ग्राफिक मिल रहा है, जो कि 3060 से ऊपर है, Ti वाला है, टाइटेनियम वर्जन है जो कि उससे ऊपर है। परफॉर्मेंस कमाल का मिलने वाला है। विंडोज़ 11 के साथ में आ रहा है, 500 वाट की पावर सप्लाई इसके अंदर भी लगी हुई है। बाकी डिटेल्स के लिए आप जो है इस पर आकर के पढ़ लें, वीडियो को मैं लंबा नहीं करना चाहता। बाकी बिल्कुल बेफिक्र होकर के आप इसको बाय कर सकते हैं। प्राइस की बात करें तो इस वक्त 1,20,000 है। अगर आप इसको बिल्ड भी करते हैं तो ये इससे ऊपर ही जाएगा या इसके आसपास ही आएगा, तो क्यों हम फालतू के टेंशन लें, हम इसको डायरेक्ट ही क्यों ना खरीद लें। तो इस तरीके से आप जो है इसको बाय कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट की बात करें, हाई एंड पीसी के लिए बड़ा ही फेमस जो है मॉडल रह रहा है पिछले एक साल से, Lenovo Legion का Tower 5 gaming desktop। ये बड़ा ही कमाल का जो है ये पीसी है। ये AMD Ryzen 7 5800 processor के साथ में ये आ रहा है। बहुत ही पावरफुल जो है ये पीसी हो सकता है। 16 GB इसके अंदर जो है रैम के साथ में 512 GB SSD है, 2 TB का हार्ड ड्राइव है, इसके अंदर ड्यूल स्टोरेज है, 2 TB का हार्ड ड्राइव है आपके डाटा के लिए। बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, फिर आपका जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है उसके लिए जो है 512 GB का SSD है, जो कि कमाल का परफॉर्मेंस देगी। उसके साथ में कॉम्बिनेशन करके बनाया हुआ है, विंडोज़ 11 के साथ में आ रहा है। और इसके अंदर जो ग्राफिक मिल रहा है वो एनवीडिया का RTX 3070 8 GB मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं ग्राफिक पिछले वाल से बहुत ही बेहतरीन ग्राफिक है। इसके अंदर 4K बहुत ही अच्छे से एडिट होगा और उसके साथ में ही उसकी रेंडरिंग भी बहुत ही फास्ट होगी। बाकी फ्रंट पे आपको दो जो है RGB के फैंस देखने को मिल जाते हैं और इसके अलावा RGB lights के साथ पूरा लेस है, पूरा फुल गेमिंग का फील आपको देने वाला है। और इसके अंदर जो RGB lighting है वो 16 मिलियन कलर के साथ में है, यानी कि फुल एंड फुल जो है आपको ये गेमिंग वाला फील देने वाला है। बिल्कुल आप अपने हिसाब से कस्टमाइज इसको कर पाएंगे। और ट्रांसपेरेंट जो है साइड फ्रंट पैनल भी है और आपका साइड पैनल भी है, जिसकी वजह से इसका लुक्स बहुत ही बेहतरीन आने वाला है। प्राइस की बात करें तो 1,43,000 अभी फिलहाल का प्राइस है, जो ये हमेशा 1.5 से ऊपर रहता है। तो जिनको हाई एंड पीसी चाहिए तो इसमें आप अपने बजट के हिसाब से पीसी बाय कर सकते हैं। ये सारे के सारे 4K video editing purpose हो आपका या फिर हाई एंड गेमिंग आपका पर्पज हो तो ही बाय करें, तो ही इसका जो है आप फायदा उठा पाएंगे।
बाकी दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें, क्योंकि काफी लोगों की जरूरत होती है इस टाइप की वीडियोस की। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।